सो वेलकम फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ std 8 Maharashtra board का Maths Subject का सेकेंड चैप्टर, जो कि Parallel Lines and Transversal है। ये होगा हमारा लेक्चर नंबर 3 और इस लेक्चर में हम property of corresponding angle, property of alternate angle, property of interior angles और प्रॉपर्टी ऑफ लीनियर पेयर, इसके बारे में हम सीखेंगे। तो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम चलते हैं वीडियो की तरफ। तो अभी हम सीखेंगे a property of angles formed by two parallel lines and a transversal. Parallel lines मतलब क्या होता है, दो स्ट्रेट लाइन और उनके बीच का जो डिस्टेंस रहता है वो हमेशा सेम रहता है, मतलब 1 सेंटीमीटर तो 1 सेंटीमीटर का ही डिस्टेंस रहेगा और ये दोनों कभी एक दूसरे से इंटरसेक्ट नहीं होते। और Transversal मतलब क्या होता है, किसी भी दो लाइन, समझो आड़े टेढ़े कैसे भी दो लाइन है, उन दोनों को टच करने वाले लाइन को हम लोग क्या बोलते थे, Transversal. इसके बारे में हमने एक स्पेशली वीडियो बनाया है, अगर आपको वीडियो देखना है तो यहाँ पे आई बटन क्लिक कीजिए, वो आप वीडियो समझ गए तो ये भी आपको इजीली समझ जाएगा। तो हम देखते हैं हमारा फर्स्ट मेन बेसिक कंसेप्ट क्या है, जो कि है प्रॉपर्टी ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल। पहले हम क्या करते थे, करस्पॉन्डिंग पेयर बनाते थे। अभी हम क्या करेंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल्स के स्पेशलिटी को, उसकी जो एडवांटेज है उसको हम जानेंगे। उसके लिए हम क्या करते हैं, एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हैं और ये दोनों लाइन को एक लाइन टच करेगा, उसको हम क्या बोलेंगे, Transversal. दो पॉइंट बनाता था Transversal, तो यहाँ पे एक फर्स्ट पॉइंट है जो कि एम है और सेकंड पॉइंट है एन है, और भी इसकी वैल्यू देते थे। फिर हम कैसे लिखेंगे, ये जो फिगर है इसमें क्या दिख रहा है हमें, जो लाइन पी क्यू है वो क्या है, पैरेलल है, मतलब दोनों एक ही डिस्टेंस पे। किससे पैरेलल है, लाइन आर एस से, और लाइन ए बी है वो क्या है, Transversal है। तो फिर ये जो प्रॉपर्टी ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल ये क्या बोलता है, अभी हम वो देख लेते हैं। ये बोलता है corresponding angle form by two parallel lines and their transversal is of concurrent angle. क्या बोल रहा है, अगर हम दो पैरेलल लाइन बनाते हैं और उसका एक Transversal बनाते हैं, अगर इस पैरेलल लाइन और Transversal के जो भी करस्पॉन्डिंग एंगल्स बनेगा वो कॉन्क्यूरेंट होगा। कॉन्क्यूरेंट मतलब क्या होगा, सेम रहेगा। तो देख लेते एग्जाम्पल के द्वारा। तो फर्स्ट हमारा angle A M P, A M P किधर दिख रहा है आपको, ऊपर वाले लाइन पे लेफ्ट साइड दिख रहा है, तो ए एम पी है। इसका करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होगा, नीचे के नीचे वाला, जो कि है एंगल एम एन आर। तो ये दोनों क्या है, दोनों करस्पॉन्डिंग पेयर है अभी। बट ये प्रॉपर्टी क्या बोलता है कि ये दोनों लाइन पैरेलल है और Transversal है, तो ये अभी क्या होगा, करस्पॉन्डिंग पेयर नहीं होगा, ये करस्पॉन्डिंग एंगल होगा। मतलब क्या, ये दोनों एंगल है ना कॉन्क्यूरेंट रहेंगे, एक दूसरे से सेम वैल्यू रहेंगे। अगर आप प्रोटेक्टर से ए एम पी की वैल्यू निकालेंगे तो 60 डिग्री आएगा, तो 60 डिग्री ए एम पी का आया, तो अगर आप एम एन आर का भी निकालेंगे उसका भी 60 डिग्री आएगा, मतलब दोनों का वैल्यू भी सेम रहेगा।
एक और एग्जांपल देखते हैं जो कि है हमारा एंगल ए एम क्यू, उसके जस्ट बाजू में एक एंगल है ए एम क्यू, इसका करस्पॉन्डिंग एंगल क्या नीचे के नीचे वाला जो कि एंगल एम एन एस है। ये दोनों की भी वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो हम लोग कॉन्क्यूरेंट का साइन देते हैं। कॉन्क्यूरेंट का साइन कैसे दिया, इक्वल टू बनाया और एस ऐसा लिखते हैं ना, हमने एस को उसके ऊपर सुला दिया, इसका मतलब होता है कॉन्क्यूरेंट और सेम रहेगा। तो फिर एक और एग्जांपल देखते हैं जो कि है हमारा angle P M N, P M N उसका नीचे के नीचे वाला जो कि एंगल आर एन बी, ये दोनों भी क्या हो गए, इन दोनों भी कॉन्क्यूरेंट हो गए, कॉन्क्यूरेंट का साइन दे दिया। कॉन्क्यूरेंट कब हुए, जब ये लाइन पैरेलल है और Transversal दिए तब जाके कॉन्क्यूरेंट हुए। एक और एग्जांपल देखते हैं जो कि एंगल क्यू एम एन, इसका जो, अ, क्या बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल दे वो है एंगल एस एन बी, ये दोनों भी क्या हो गए, इन दोनों कॉन्क्यूरेंट हो गए, तो हमने दे दिया कॉन्क्यूरेंट का साइन। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे के कंसेप्ट की तरफ। तो दोस्तों अभी हम सीखेंगे प्रॉपर्टी ऑफ अल्टरनेट एंगल्स के बारे में। उससे पहले हम क्या करते हैं, एक Parallel लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और फिर क्या करते हैं, एक Transversal बना देते हैं। फिर हम क्या करते हैं, इसकी वैल्यू दे देते हैं। तो इस फिगर में हमें क्या दिख रहा है, line P Q is parallel to line R S और क्या है, line A B is a transversal, ये दिख रहा है हमें। फिर ये प्रॉपर्टी ऑफ अल्टरनेट एंगल क्या कहते हैं वो हम देख लेते हैं। Each pair of alternate angle formed by two parallel lines and their transversal is concurrent. मतलब क्या, देखो अगर दो लाइन पैरेलल है और एक Transversal भी है, अगर इसमें अल्टरनेट एंगल्स बन रहा है तो अल्टरनेट एंगल क्या रहेंगे, कॉन्क्यूरेंट होंगे। कैसे होंगे हम मैं आपको बताता हूँ। तो एग्जाम्पल द्वारा हम समझ लेते हैं। जैसे कि पहला एक्सटीरियर अल्टरनेट एंगल देखते हैं, तो फिर देखो angle A M P, A M P आपको दिख रहा है, इसका हमें अल्टरनेट एंगल फाइंड आउट करना है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, पहले इसका ऑपोजिट निकालेंगे, ऑपोजिट निकालने के बाद उसका करस्पॉन्डिंग निकालेंगे, तो इसका आएगा एंगल एस एन बी। ये क्या हो गया, इसका अल्टरनेट, अ, पेयर हो गया। बट अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी ये क्या बोलता है, कॉन्क्यूरेंट हो जाएंगे, मतलब ये दोनों सेम हो जाएंगे, तो हमने कॉन्क्यूरेंट का साइन दे दिया। अगर आप प्रोटेक्टर से एंगल ए एम पी को मेज़र करेंगे, समझो वो आएगा आपको ninety eight, ninety five degree आएगा, तो एंगल एस एन बी ये भी कितना हो जाएगा, 95 डिग्री होगा। तो फिर और देख लेते हैं एग्जांपल जो कि है, अ, एंगल ए एम पी की है, ए एम पी दिख रहा है आपको, उसका अल्टरनेट क्या होगा, उसका भी हम क्या करेंगे, ऑपोजिट एंगल निकालने के बाद फिर उसका भी करस्पॉन्डिंग निकालेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा एंगल आर एन बी। ये क्या हो गया, अल्टरनेट पेयर है, अभी अल्टरनेट एंगल्स नहीं है। तो फिर हम क्या बोलेंगे, अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी ये क्या हो गया, अल्टरनेट एंगल्स हो गए, तो हमने कॉन्क्यूरेंट का साइन दे दिया, ये क्या हो गया, अल्टरनेट एंगल्स हो गए। फिर अभी हम देखते हैं इंटीरियर अल्टरनेट एंगल्स, दो लाइन के अंदर वाले एंगल का हम ऑपोजिट पेयर में लगाएंगे, उसे हम बोलते हैं इंटीरियर अल्टरनेट एंगल, या फिर जेड के हेल्प से भी आप कर सकते हैं। तो हम पहले एक जेड बना देते हैं। जेड का एक पॉइंट किधर दिखा रहा है, angle M, angle P M N पे दिखा रहा है। वही दूसरा पॉइंट किधर दिखा रहा है आपको, उसका दूसरा पॉइंट दिखा रहा है एंगल एम एन एस पे दिखा रहा है। तो ये क्या हो गए, अल्टरनेट एंगल। अभी ये क्या हो जाएंगे, कॉन्क्रेंट हो जाएंगे ये भी। तो हमने दे दिया इसका भी कॉन्क्रेंट का साइन। एक और लास्ट देख लेते हैं एग्जाम्पल, जो कि है हमारा angle Q M N. Q M N का क्रॉस पेयर कौन सा होगा, इसका क्रॉस पेयर होगा एंगल एम एन आर, या फिर उल्टा जेड बना के भी आप कर सकते हैं। ये भी क्या हो गया, कॉन्क्रेंट हो गए। तो अल्टरनेट एंगल्स का प्रॉपर्टी क्या है कि Parallel Lines पे हम कौन से भी अल्टरनेट एंगल को बनाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, कॉन्क्रेंट हो जाएगा, मतलब सेम हो जाएगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो दोस्तों अभी हम सीखेंगे प्रॉपर्टी ऑफ इंटीरियर एंगल्स के बारे में। ये थोड़ा डिफरेंट है बाकी लोग से, बट इजी है। आप थोड़ा इसमें लॉजिक लगाना या फिर थोड़ा दिमाग लगा देना। तो फिर हम क्या करते हैं, दो Parallel Lines ड्रॉ किया, उसका Transversal भी बना दिया और उसके नाम भी दे दिए। तो इस फिगर में हमें क्या दिख रहा है, इस फिगर में हमें यही दिख रहा है, line P Q is parallel to line R S and line A B is a transversal. ये तो हो गई बात है। अभी हम देखते हैं इस मुद्दा क्या है इंटीरियर एंगल्स का, तो वो है each pair of interior angles form by two parallel lines and transversal is supplementary angle. Supplementary angle मतलब क्या होता है, 180 डिग्री, कोई 180 डिग्री एंगल्स को ही सप्लीमेंट्री एंगल्स बोलते हैं। तो क्या समझा इससे, इंटीरियर एंगल्स के पेयर को हम लोग जब प्लस करेंगे ना, वो हमेशा कितना होगा, 180 डिग्री होगा। एग्जाम्पल द्वारा समझ लेते क्या है। जैसे कि हमारा एंगल है पी एम एन, इसका हम लोग जब, अ, इंटीरियर एंगल निकालेंगे तो क्या है, सामने वाला बोलेंगे। वही अगर हमें इसका अल्टरनेट एंगल ढूंढना होता तो हम लोग क्या करते थे, जेड बनाते थे, उल्टा जेड बनाते थे, या फिर क्रॉस बोलते थे, इसका क्रॉस हो जाएगा। बट यहाँ पे हमें इंटीरियर एंगल ढूंढना है, मतलब इसके सामने वाला। तो इसके सामने वाला एंगल कौन सा है, एंगल एम एन आर हो जाएगा। ये दोनों एंगल को प्लस करेंगे ना तो हमें कितना मिलेगा, हमें मिलेगा 180 डिग्री मिलेगा। एक और देख लेते हैं इंटीरियर एंगल्स के एग्जाम्पल्स को, जो कि है angle Q M N. Q M N दिख रहा है उसके बाजू में ये, उसके भी, अ, पेयर कौन सा होगा, उसके जस्ट नीचे वाला होगा, जो कि एंगल एम एन एस है। अगर इन दोनों को भी हम प्लस कर देंगे ना तो इसका हमें कितना वैल्यू मिलेगा, 180 डिग्री मिलेगा। शॉर्ट में बोलूँ तो इंटीरियर एंगल्स के पेयर मिलकर हमेशा 180 डिग्री बनाते हैं। अभी हम सीखते हैं लीनियर पेयर, तो चलते आगे की तरफ। हम सीखेंगे लीनियर पेयर के बारे में। तो एंगल ए, एंगल ए का लीनियर पेयर क्या है, उसके पहले एंगल ए के पड़ोसी कौन है, एंगल ए के दो पड़ोसी है, एक एंगल बी है और एक एंगल सी है, आजू बाजू वाले। बट एंगल डी इसका पड़ोसी नहीं है, इसका अपोजिशन है, अपोजिशन पार्टी का है। तो एंगल डी क्या है, अपोजिट एंगल है, हमने सीख लिया है, बट हमें पड़ोसी से लेना देना है। तो एंगल ए का पड़ोसी क्या है, बी है। तो एंगल ए और बी क्या है, एक लीनियर पेयर बन रहा है। और वही एंगल ए और सी ये भी एक लीनियर पेयर बन रहा है। और लीनियर पेयर का एक खासियत है, कि लीनियर पेयर हमेशा 180 डिग्री होगा। मतलब कैसे, अगर एंगल ए और एंगल बी इन दोनों को हम लोग प्लस करेंगे ना तो हमेशा 180 डिग्री होता है। वही एंगल ए और एंगल सी को हम प्लस करेंगे तो क्या होगा, 180 डिग्री होगा। और एग्जांपल देखते हैं लीनियर पेयर के। देखो एंगल एफ ए, इसके पड़ोसी कौन है, इसका पड़ोसी ई बी है और एच बी है। जी क्या इसका अपोजिशन है, अपोजिट एंगल है। तो एंगल एफ और ई क्या है, ये एक लीनियर पेयर है। वही एंगल एफ और एच क्या है, ये लीनियर पेयर है। और ये हमेशा कितना बनाएंगे, हमेशा इन दोनों को प्लस करेंगे तो हमेशा बनाएंगे 180 डिग्री। दोस्तों हमने लीनियर पेयर एंगल्स के बारे में सीखा। वो क्या बोल रहा था, दोनों एंगल को प्लस करेंगे तो कितना बनता था, 180 डिग्री बनता था। अभी हम सीखेंगे प्रॉपर्टी ऑफ अपोजिट एंगल्स। तो देख लेते हैं, यहाँ पर आपको एंगल ए दिख रहा रहेगा। एंगल ए का एकदम ऑपोजिट कौन सा है, एंगल सी है। तो एंगल ए और एंगल सी कितना हो जाएगा, ये दोनों भी कॉन्क्यूरेंट हो जाएगा। मतलब क्या, एंगल ए की वैल्यू 75 डिग्री रहेगी तो एंगल सी की वैल्यू भी कितनी रहेगी, 75 डिग्री रहेगी, क्योंकि इन दोनों भी कॉन्ग्रुएंट हो गए प्रॉपर्टी के हेल्प से। वही देख लेते हैं एंगल बी दिख रहा है, एंगल बी के एकदम ऑपोजिट में कौन सा जा रहा है, एंगल डी जा रहा है। तो एंगल बी और एंगल डी क्या हो गए, ये भी कॉन्क्यूरेंट हो गए। समझो एंगल बी की वैल्यू 100 डिग्री रहेगा तो एंगल डी की वैल्यू कितनी रहेगी, ये भी 100 डिग्री रहेगा। लास्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं एंगल एफ। एंगल एफ का एकदम ऑपोजिट में कौन सा जा रहा है, एंगल एच। तो angle F and angle H ये दोनों क्या हो गए, कॉन्क्यूरेंट हो गए, जितना इसकी वैल्यू उतना इसकी वैल्यू। तो अभी हम बढ़ते हैं वर्ड प्रॉब्लम की तरफ। तो यहाँ पे हमें फर्स्ट क्वेश्चन है दिख रहा है इन एडजॉइनिंग फिगर। ये जो आपको फिगर दिख रहा है यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, लाइन ए बी है पैरेलल है किससे, लाइन पी क्यू से, और लाइन एल एम वो क्या है, Transversal है। कैसे पता चला Transversal है, क्योंकि ये लाइन ए बी और लाइन पी क्यू को दोनों को टच कर रहा है। और यहाँ पे हमें क्या दिया है, एंगल एम एन क्यू उसकी वैल्यू कितनी है, 70 डिग्री दी है। और हमें फाइंड क्या करना है, angle A O N. A O N देखो रेड कलर का एक आर्क में मैंने बनाया है, इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो कैसे फाइंड आउट करें, तो देखो दोस्तों हमने जो प्रॉपर्टी सीखा था ना, corresponding, interior angles, alternate, linear pair, opposite angles, ये सब प्रॉपर्टी को यूज़ करके हम एंगल ए ओ एन की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। सब प्रॉपर्टी को यूज़ नहीं, बट इसमें से जो ज़रूरी है वो प्रॉपर्टी को यूज़ करके फाइंड आउट करते हैं। पहले हमें दिया क्या है वो फाइंड आउट करते हैं। हमें यहाँ पे दिया है एंगल एम एन क्यू कितना है, 70 डिग्री है। ये हमें क्या क्वेश्चन में दिया था, और फाइंड आउट क्या करना है, ए ओ एन। तो एम एन क्यू और ए ओ एन की कुछ रिलेशन दिख रहा है हमको, करस्पॉन्डिंग इंटीरियर कुछ दिख रहा है, नहीं दिख रहा। अगर आपको ऐसा सम आया जिसमें नहीं दिख रहा तो आप क्या करिएगा पता है क्या, अपना किसी का हेल्प लेके इसका वैल्यू फाइंड आउट कीजिएगा। कैसे देखते हैं, एंगल एम एन क्यू है जहाँ पे आपको आर दिख रहा है वो और एंगल ओ एन पी, इन दोनों का रिलेशन दिख रहा है। हाँ, ये क्या है, ऑपोजिट एंगल है, और ऑपोजिट एंगल्स क्या होता है, कॉन्क्यूरेंट होता है, तो हमने दे दिया कॉन्क्यूरेंट का साइन। रीज़न क्या लिखेंगे, ऑपोजिट एंगल्स। ये दोनों कॉन्क्यूरेंट हो गए तो क्या मैं बोल सकता हूँ एंगल ओ एन पी ये भी हो गया 70 डिग्री, क्योंकि प्रॉपर्टी के हिसाब से मैंने बोला। ओके, तो अभी देखो एंगल ए ओ एन और एंगल ओ एन पी, इन दोनों का कुछ रिलेशन दिख रहा है, प्रॉपर्टी दिख रहा है कुछ, करस्पॉन्डिंग, इंटीरियर, अल्टरनेट। हाँ, इंटीरियर एंगल्स दिख रहे हैं। कैसे पता चला, दो लाइन के अंदर एंगल बनते हैं उसको हम लोग क्या बोलते थे, इंटीरियर एंगल्स। और इंटीरियर एंगल्स क्या बनाते थे, हमेशा 180 डिग्री बनाते हैं। तो हम लिख लेते हैं angle A O N plus angle O N P कितना है, 180 डिग्री है। रीज़न क्या लिखेंगे, इंटीरियर एंगल्स, इसका प्रॉपर्टी हमने यूज़ किया। तो अभी हम क्या करते हैं, सब्सटीट्यूट वैल्यू कर देते हैं, मतलब जो angle A O N angle O N P की वैल्यू है इसको हम लिख देते हैं। तो एंगल ए ओ एन की वैल्यू तो हमें पता नहीं है, तो उसको हम ना ऐसे ही लिख देते, जैसा था वैसे ही लिखते। प्लस ओ एन पी की वैल्यू कितनी है, 70 डिग्री है, हमने फाइंड आउट किया था, तो हम लिख लेते हैं 70, और 180 डिग्री को लिखना ना भूलिएगा। तो फिर अभी हम क्या करते हैं, किसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, एंगल ए ओ एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। उसको ना हम वहाँ पे ही रखेंगे और जो बाकी सब नंबर है ना उसको इक्वल टू के बाहर भेज देंगे। तो इसको मैं अपने भाषा में कैसे बोलता हूँ, जिसकी वैल्यू चाहिए ना उसको वहाँ पे रखेंगे, बाकी सबको बॉर्डर क्रॉस करवा देंगे। और बॉर्डर क्रॉस करने के टाइम में आप एक रूल्स को याद रखिए, अगर यहाँ पे प्लस वाला नंबर है ना तो बॉर्डर क्रॉस होता है तो माइनस हो जाता है, वही यहाँ पे माइनस है तो वहाँ पे प्लस हो जाता है, प्लस वाला यहाँ पे आता है तो माइनस हो जाता है, प्लस माइनस माइनस प्लस होता है। वही अगर यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में है ना तो बॉर्डर क्रॉस करेगा तो डिवीजन में हो जाता है, अगर डिवीजन में रहा तो बॉर्डर क्रॉस करेगा तो मल्टीप्लाई हो जाता है। तो यहाँ पे क्या आपको प्लस में दिख रहा है तो वहाँ पे जाके क्या होगा, माइनस होगा। तो हम क्या लिखते हैं, angle A O N equal to 180 degree, plus 70 था तो बॉर्डर क्रॉस करेगा तो कितना होगा, माइनस सेवेंटी होगा। 180 माइनस सेवेंटी करेंगे तो कितना आंसर आएगा हमारा, 110। तो हमें एंगल ए ओ एन की वैल्यू मिल गई जो कि 110 डिग्री। इजी था, हमने इसको अपोजिट एंगल्स और इंटीरियर एंगल से फाइंड आउट किया। आप चाहे तो करस्पॉन्डिंग एंगल से भी इसको फाइंड आउट कर सकते हैं, करस्पॉन्डिंग लीनियर पेयर से, तो आपके ऊपर है आपको कौन सा अच्छा लगता है। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो सेकेंड सम हमारा ये रहा, इन एडजॉइनिंग फिगर, ये जुड़े हुए फिगर में हमें क्या दिया है, लाइन एम पैरेलल है किससे, लाइन एन से, और लाइन एल क्या है हमारा Transversal है, और हमें एंगल बी की वैल्यू दी है एक्स प्लस फिफ्टीन डिग्री। देख के डर लग रहा है बट इससे कुछ लेना देना नहीं हमको। और एंगल ई की वैल्यू कितनी दी है, टू एक्स प्लस फिफ्टीन डिग्री। तो हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें फाइंड आउट करना है एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखो जहाँ पे भी आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा रहेगा जहाँ पे आपको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है ना, वहाँ पे सिर्फ दो ही प्रॉपर्टी यूज़ होते हैं। कौन से प्रॉपर्टी, फर्स्ट है एक इंटीरियर एंगल प्रॉपर्टी यूज़ होता है और सेकंड है linear pair angle property use होता है। ध्यान रखिए ये ट्रिक है, आपको स्कूल में भी नहीं सिखाया रहेगा बट यहाँ पे आप देख लीजिए।
तो अभी यहाँ पे हम कौन सा प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, लीनियर पेयर एंगल्स। उससे पहले हमें देखेंगे एंगल बी और एंगल ई, इन लोगों का कुछ रिलेशन बन रहा है, नहीं बन रहा। तो हमने क्या बोला था, रिलेशन नहीं बन रहा तो किसकी हेल्प से, किसी प्रॉपर्टी में से किसकी हेल्प लेके हम लोग रिलेशन बनाएंगे। तो देखो एंगल बी कॉन्क्रेट है एंगल एफ से, कैसे? देखो बी के नीचे के नीचे वाला क्या है, एफ है, तो हमने पढ़ा था ये क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है। करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होता है, कॉन्क्रेंट होता है, मतलब जितनी बी की वैल्यू रहेगी उतनी एफ की भी वैल्यू रहेगी। तो एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, जितना बी की थी मतलब एक्स प्लस फिफ्टीन, तो हो गया। अभी देखिए एंगल एफ और एंगल ई, इन दोनों का कुछ रिलेशन है, हाँ लीनियर पेयर। देखो मैंने बोला था आपको पहले इंटीरियर एंगल या तो लीनियर पेयर ही आएगा, तो यहाँ पे लीनियर पेयर आ गया। तो क्या हो गया, angle F plus angle E 180 degree हो गया। Reason linear pair angles. Okay, तो अभी हम क्या करते हैं, सब्सटीट्यूट करते हैं, सब्सटीट्यूट करते हैं वैल्यू को इक्वेशन में। तो एंगल एफ की वैल्यू कितनी है, एक्स प्लस फिफ्टीन और प्लस, और एंगल ई की वैल्यू कितनी है, टू एक्स प्लस फिफ्टीन, उसको भी लिख देते हैं, और इक्वल टू 180 डिग्री को लिखना ना भूलिएगा। तो अभी देखो यहाँ पे x और टू एक्स है क्या वेरिएबल्स वाले टर्म्स है, इसको कैसे प्लस करें, तो उसको अलग से प्लस करेंगे और फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन को अलग से प्लस करेंगे। तो x, two x plus x इसको कैसे प्लस करें, तो देखो x के आगे एक टू है और एक x के आगे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है मतलब क्या वन है वहाँ पे। तो पहले टू प्लस वन कितना होता है, थ्री होता है, और x को हम लिख लेते हैं x, तो थ्री एक्स हो गया। टू एक्स प्लस एक्स कितना हो गया, थ्री एक्स, तो हमने यहाँ पे लिख दिया थ्री एक्स। फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन कितना होता है, थर्टी होता है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया प्लस थर्टी, और one equal to one eighty degree, और इक्वल टू वन एटी डिग्री लिखना ना भूलिएगा। तो हमने क्या देखा था, हमें जिसकी वैल्यू चाहिए हमें क्या उसको अकेला रखना है, बाकी सबको बॉर्डर के बाहर भेजना है। तो प्लस थर्टी को हम क्या करेंगे, बॉर्डर बाहर भेज देंगे, तो वहाँ पे जाके क्या माइनस हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे, three x equal to one eighty degree या फिर वन एटी प्लस थर्टी था, वहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो हम लिखते हैं माइनस थर्टी। तो वन एटी माइनस थर्टी कितना होता है, वो होता है वन फिफ्टी। हमें थ्री एक्स की वैल्यू चाहिए या फिर सिर्फ एक्स की वैल्यू चाहिए। हमें क्वेश्चन में, हमें क्वेश्चन बोला था सिर्फ एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए। तो देखो थ्री एक्स है, हम किसको किधर भेजें, एक्स को तो इधर ही रखें, बट थ्री एक्स का रिलेशन क्या है, मतलब प्लस उधर जाके प्लस करे, उधर जाके माइनस करे, क्या करे, हमें तो कुछ समझ ही नहीं रहा। तो पहले देख लेते थ्री एक्स है किससे बना किससे, ये ना इन दोनों के बीच में ना एक मल्टीप्लिकेशन का साइन है, इसलिए इन लोग चिपके हुए। तो हमें पता चल गया थ्री तो मल्टीप्लिकेशन में, तो बॉर्डर क्रॉस करके क्या होगा, डिवीजन हो जाएगा। तो x इक्वल टू कितना होगा, वन फिफ्टी, जो थ्री यहाँ पे मल्टीप्लाई में था वहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, डिवीजन में हो जाएगा। तो मतलब क्या लिखेंगे, डिवाइड बाई थ्री।
तो थ्री के टेबल में वन फिफ्टी आता है, हाँ आता है। तो थ्री वन ज़ा थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है, तो फाइव लिखा और जीरो लगा दिया तो कितना हो गया, फिफ्टी हो गया हमारा। तो एंगल एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, वो है फिफ्टी डिग्री। बहुत ईजी सम था। तो अभी हम सीखेंगे डू यू नो, क्या आपको मालूम है हमने यहाँ पे क्या सीखा था, when two lines are parallels and intersect by transversal angle form in each pair. मतलब क्या, देखो दो लाइन पैरेलल थे और एक Transversal था, तो हमने क्या क्या इसमें सीखा। फर्स्ट हमारा करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर कॉन्क्रेंट, वो तो हमने सीखा। करस्पॉन्डिंग एंगल क्या था, सेम था। और क्या सीखा, alternate angles are congruent, alternate angles भी क्या थे, कॉन्क्रेंट थे, मतलब सेम थे। और लास्ट में हमने क्या सीखा, interior angles and linear pair are supplementary, मतलब कितना होता है, 180 डिग्री होता है। ये सब प्रॉपर्टी हम कब यूज़ करेंगे, जब दो लाइन पैरेलल हो और एक Transversal हो, तब जाके ये प्रॉपर्टी हम यूज़ कर सकते हैं। और अगर दो लाइन पैरेलल है, अगर दो Transversal है, तो भी हम लोग ये प्रॉपर्टी को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे होता है हमारा वीडियो ख़त्म। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लेक्चर नंबर वन, लेक्चर नंबर टू का भी वीडियो दिया है, जाके चेकआउट कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए बाय बाय।